नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 31 इयर्स है और इनके थोड़े से सवाल है। इन्होंने थोड़ी सी जानकारी भी दी है कि बैंक में जॉब है, सरकार के द्वारा अंडरटेकिंग जो बैंक होती है उसमें ये जॉब कर रहे हैं और कैशियर है फिलहाल। एज 24 प्लस में इनको गवर्नमेंट जॉब लगी, यानी बैंक की जॉब लगी और 22 साल की उम्र से इन्होंने कमाना शुरू किया। मुझे हाईएस्ट पोजीशन पर पहुंचना है, 100% आप अच्छी पोजीशन पर पहुंचोगे, क्योंकि जिस व्यक्ति के हाथ में सूर्य से निकलने वाली एक रेखा जाती है, ये इंडिकेट करती है कि आप उच्च स्तर पर पहुंचोगे, पहुंचोगे और पहुंचोगे। दूसरे भी समीकरण है जो आपको ये यश साइन है और यहाँ पर एक छोटा सा स्टार भी है जो मैंने दूसरे फोटोग्राफ में देखा है। तो ये बहुत सारी चीज़ें जो आपको काफ़ी उच्च स्तर पर पहुंचाएगी। पिता भी गवर्नमेंट जॉब करते थे, प्रोफेशन चेंज होगा, मैं उसके बारे में आपको जब क्लोजअप पर आऊँगा फेट लाइन पर, उस समय मैं बताऊंगा। और ये बिजनेस भी करना चाहते हैं, तो ये सारी चीज़ें मैं जब फेट लाइन पर आऊँगा तब उस समय जो फेट लाइन की स्थिति है उसके बारे में जानकारी देकर आपको कौन से साल में किस तरह से होगा उसकी जानकारी दूंगा। ये काफ़ी पॉजिटिव पाम है। पहली दृष्टि में देखें तो जिस व्यक्ति के हाथ में ये चार माउंट अगर व्यवस्थित है तो व्यक्ति कितना भी गरीब घर में पैदा हुआ हो, धीरे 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 अपने आप को उच्च स्तर पर लेकर आता है। ये इनकी खासियत होती है जिनके ये चारों माउंट अच्छे होते हैं। तो इनके हाथ में भी ये है। यहाँ पर एक अच्छी सी साइन बन रही है। इस तरह के लोग समझदार होते हैं और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ते हैं। सेकंड, ये पाम कंप्लीट स्क्वायरिश पाम है। ऐसे लोग मेहनती होते हैं और मेहनत करके अपने जीवन को आगे बढ़ाते हैं। अंगूठा काफ़ी अच्छा है, फर्स्ट फैलेंज भी नुकीला तो कार्य के प्रति जिद होती है। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, जहाँ लॉजिक की ज़रूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ ज़रूरत नहीं है वहाँ चुप रहे। और ये व्यवस्थित अंगूठा है और साथ में ये उंगली का भी साथ मिला हुआ है। तो जिस व्यक्ति के हाथ में ये उंगली और अंगूठा अगर व्यवस्थित होता है तो वो बेसिक सफलता तो जीवन में प्राप्त करता ही है, आम लोगों से ज़्यादा अच्छी सफलता प्राप्त करता है। और अंगूठा जब आपका पैडिंग अच्छी होती है, मांसल होता है, तो अपने हितों की रक्षा करने वाला भी होता है।
सूर्य की उंगली बहुत बड़ी है। इस तरह की उंगली जब बड़ी होती है तो व्यक्ति हिम्मती स्वभाव का होता है। जेब में पचास हजार और लाख रुपए की रिस्क लेनी हो तो ऐसे लोग ले सकते हैं, इतने हिम्मती होते हैं। और आपकी बुध की उंगली भी, ये थोड़ा सा पाम इस तरह से किया हुआ, पर मैंने दूसरे फोटोग्राफ में भी देखा है, ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है। तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट, अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। अब बुध पर्वत देखें तो सिंगल लाइन है। जब ये लाइन शाइन करती है तब व्यक्ति के जीवन में एक्स्ट्रा धन आता है। अब कहाँ से आता है, कैसे आता है, पर व्यक्ति के जीवन में एक्स्ट्रा धन आता है जब ये शाइन करती है। तो अगर व्यक्ति एक लाख कमा रहा है तो उस समय दो लाख, चार लाख, पाँच लाख की इनकम होती है। और जिनके सिंगल लाइन होती है उनके जीवन में कभी ना कभी तो शाइन करती है ये रेखा, एक अलग ही तरह की शाइन करेगी। उस समय आप समझ लो कि आपके जीवन में ऐसा लगेगा जैसे लाइव लग रही है रेखा, इस तरह की फीलिंग आएगी जब आप देखोगे। जब भी आपका अच्छा समय चले तब इस रेखा पर आप कंसंट्रेशन करना, आपको ये शाइन करती हुई दिखेगी, एक लाइवनेस दिखेगी। बुध पर्वत काफ़ी अच्छा है, तो ये व्यक्ति को सुंदरता देता है। वाणी इनकी अच्छी होती है, यानी जो बोली होती है वो अच्छी होती है। कॉमर्स का भी स्टूडेंट रहा तो बेसिक साइंस और टेक्नोलॉजी का नॉलेज रखता ही है और बिजनेस माइंडेड होते, ये बुध पर्वत ये सारी चीज़ें देता है। सूर्य पर्वत पर देखें तो बहुत अच्छी साइन बनी हुई है, यश वाली साइन। ये जब किसी व्यक्ति के हाथ में होती है और इनके सवाल भी है हाईएस्ट पोजीशन पर पहुंचना है, तो ये साइन मदद करेगी। ये व्यक्ति को यश दिलाती है, फेम दिलाती है। पैसा तो बहुत ज़्यादा नहीं दिलाती, पर फेम बहुत ज़्यादा दिलाती है। ऐसा नहीं है कि बहुत कम पैसा आता है, पर पैसा भी आता है और साथ में फेम भी मिलती है ये साइन के द्वारा। तो ये क्लियर कट साइन है इनके हाथ में। और यही साइन जब थोड़ी सी यहाँ पर चली आए तो व्यक्ति को राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय फेम मिलती है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर से पैसा। पर जरा सा भी शिफ्ट थोड़ी सी यहाँ हुई तो व्यक्ति को फेम दिलाती है। इनके सूर्य पर्वत पर देखें तो यहाँ से एक सन लाइन चल रही है और ऐसी स्ट्रॉन्ग लाइन नहीं है जैसी चाहिए, तो ऐसे लोगों को बेसिक सफलता जीवन में इजीली प्राप्त होती है। सेकेंड चीज देखें तो मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन बहुत बड़ी बनी हुई है, तो जीवन में प्रॉपर्टी के साइन और एक जगह पर है, वो भी मैं दिखाऊंगा। और ये जब इतनी बड़ी साइन हो तो ऐसे लोग प्रॉपर्टियाँ ज़्यादा खरीदते हैं जीवन में, तो ये भी प्लस पॉइंट है। सन लाइन के पास यहाँ पर मैंने दूसरे एक क्लियर फोटोग्राफ था इनका, यहाँ पर देखा एक बहुत छोटा सा स्टार है और सन माउंट पर छोटा सा भी स्टार बहुत बड़ा खेल करता है, आपको फेम भी दिलाता है और पैसा भी देता है, तो ये भी प्लस पॉइंट है। सेकेंड चीज देखें तो एक बहुत बड़ा ट्रायंगल इनके हाथ में बन रहा है इस तरह से। जब सन माउंट पर ट्रायंगल होता है और वो भी इतना बड़ा, तो 100% व्यक्ति अच्छा खासा पैसे वाला बनता है, प्लस मन की सारी इच्छाएँ व्यक्ति की पूरी होती है, तो काफ़ी बेस्ट है। और सबसे बड़ी बात है, जिस व्यक्ति के हाथ में सूर्य पर्वत से निकलकर कोई रेखा जुपिटर की ओर जाए तो ये हाईएस्ट अथॉरिटी दिखाती है। बहुत अच्छी पोजीशन पर व्यक्ति पहुँचता है। अगर खुद का भी बिजनेस करे तो भी बड़े स्तर का करता है और कोई जॉब भी करे तो बड़े पद पर पहुँचता है, इसकी ये निशानी है। तो 100% आप बड़े पद पर पहुंचोगे, पहुंचोगे और पहुंचोगे। ये लाइन ही आपको यहाँ तक पहुंचाएगी, क्योंकि ये दोनों का कॉम्बिनेशन होता है, सूर्य का और गुरु का, और इतना शुभ फल देता है कि व्यक्ति बहुत अच्छा काम होता है उसके जीवन में। एक यहाँ पर स्क्वायर बनता भी दिख रहा है, वो मैं जब क्लोजअप पर आऊँगा तब उसके बारे में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर विद्या रेखा भी बनी है, तो व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और बेसिक नॉलेज के कारण भी व्यक्ति अपने जीवन में विकास करता है। एक यहाँ पर मुझे त्रिशूल साइन नज़र आ रही है। अगर ये लाइन क्लोजअप में देखने की ज़रूरत है, पर 99% ये है एक, और यहाँ से निकलने वाली एक और रेखा और ये बनने वाला त्रिशूल। मुझे इनका धर्म पता नहीं, अगर ये हिंदू धर्म के है तो मैं कहूँगा कि आप 100% भोलेनाथ की भक्ति करिए, बहुत ज़्यादा आपको यश प्राप्त होगा, बहुत ज़्यादा आपको मान सम्मान प्राप्त होगा, बहुत ज़्यादा पैसा भी प्राप्त होगा, क्योंकि ये त्रिशूल साइन बहुत शुभ साइन मानी जाती है। और ये 100% आपके हाथ में मुझे लग ही रही है, क्योंकि यहाँ से निकलने वाली रेखा अलग है और ये रेखा अलग से निकल रही है और इस तरह से एक त्रिशूल साइन बन रही है। हाँ, यही रेखा जब कट करके अगर बाहर चली जाए तो त्रिशूल नहीं माना जाता, या ये रेखा बाहर निकल जाए तो त्रिशूल नहीं माना जाता। तो ये कंप्लीट बनती हुई दिख रही है आपके हाथ में त्रिशूल साइन। तो ये बेस्ट पार्ट है।
और कंटिन्यू फेट लाइनें बनी हुई है और शनि पर्वत भी फ्लैट है, तो व्यक्ति को आलस क्या होता पता ही नहीं होता। और ये स्पिरिचुअल भी बनाएगी आपको, धार्मिक भी बनाएगी ये। पर भोलेनाथ की भक्ति करोगे तो बहुत ज़्यादा समृद्धि आपको जीवन में प्राप्त होगी। यहाँ पर देखें तो ये अगर साइन बनती है इस तरह की, तो व्यक्ति को ये पैसा नहीं दिलाती, ये धार्मिक मान्यता अलग होती है व्यक्ति की। आप और हम जिस तरह से धर्म के बारे में सोचते हैं उस तरह से ये लोग नहीं सोचते, इनकी मान्यता कंप्लीट अलग होती है और किसी को ये बता नहीं पाते और किसी को बता दिया तो वो समझ भी नहीं पाता। ये इस तरह का रोल रहता है, पर ये कंप्लीट होगी तो इस तरह का फल होता है। अब चलते गुरु पर्वत पर। गुरु पर्वत पर एक जगह पर यहाँ पर इनको स्टार जैसा महसूस हो रहा है, पर मैंने उसको बहुत ध्यान से देखा, ये इस तरह से लाइन तो काट रही है पर ये साइड से काट रही है और बहुत लाइट है, तो इसको स्टार नहीं मान सकते मेरी नज़रों में, क्योंकि स्टार होता है वो ऐसे होता है, ये बीच में, बीच से कट होती है, ये इस तरह से, सॉरी, ये इस तरह से बनता है स्टार, तो ये स्टार माना जाता है। तीनों को जो कट करने वाली रेखा है एकदम मध्य से कट होनी चाहिए। अब गुरु पर्वत पर देखें तो गुरु पर्वत एकदम व्यवस्थित गुरु पर्वत है, तो ऐसे लोगों को पारिवारिक सुख बहुत अच्छा मिलता है, सारे, सांसारिक सुख भी बहुत अच्छा मिलता है। यहाँ पर चलने वाली एक रेखा, दो रेखा, तीन रेखा, चार रेखा, पांच, ये मल्टीपल इनकम शो करती है। हाँ, पर एक कंटिन्यू इनकम मल्टीपल नहीं होगी, बीच बीच में कहीं ना कहीं से पैसा इनके पास मल्टीपल रूप से आता रहेगा। और पामिस्ट्री एस्ट्रोलॉजी में भी इनका ध्यान जाता है। ये लोग धार्मिक भी होते प्लस सेवाभावी भी होते, खाली पैसा नहीं कमाना जानते, सेवा का भी कार्य करते। तो ये बेस्ट साइन है। एक बहुत अच्छी साइन है इनके हाथ में ये बनने वाला स्क्वायर। ये जब किसी व्यक्ति के हाथ में होता है, इनकी वर्तमान आयु थर्टी वन ईयर्स ही है। ये बत्तीस साल के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी दिलाता है, छत्तीस साल में अथॉरिटी पोजीशन पर पहुंचता है। जैसे अभी ये कैशियर की पोस्ट पर है, ये छत्तीस साल आएंगे उस समय इनको कोई ना कोई अथॉरिटी पोजीशन वाला काम मिलेगा, यानी इन्हीं के जॉब में या तो प्रमोशन हो जाएगा और हो सकता है ये मैनेजर बन जाए, बैंक के मैनेजर, इस तरह की चीज़ें होती है, अथॉरिटी पोजीशन मिलती है।
बड़ा स्क्वायर बोलने के कार्य में भी व्यक्ति को महारत हासिल करता है और बड़े घर में रहने का सौभाग्य प्राप्त होगा इनको, ये स्क्वायर के कारण। तो ये बेस्ट साइन है। अब अंदरूनी मंगल पर देखें तो इस फोटोग्राफ में सही से नहीं दिख रही है, पर मैंने इनके दूसरे फोटोग्राफ में यहाँ पर क्लियर कट स्टार देखा है। ये स्टार व्यक्ति को एकर्स में जमीन परचेस करते हैं ये लोग, एकर्स में, तो ये लाभ इनको मिलने वाला है। और जमीन जायदाद का लाभ तो यहाँ पर भी भरपूर दिख रहा है, तो प्रॉपर्टी का लाभ तो इनको जीवन में प्राप्त होने ही वाला है इस साइन के कारण भी। और यहाँ पर बहुत सारी रेखा है, जब यहाँ पर रेखाएं ज़्यादा हो तो व्यक्ति चिंतित स्वभाव का होता है, छोटी-छोटी बातों में चिंतित होते रहता है। और इसका बेस्ट इलाज है भोलेनाथ के मंदिर पर जल चढ़ाना और मेडिटेशन करना। ये दो उपाय पावरफुल है, तीन चार महीने में रिजल्ट दिखना चालू हो जाता है। सेकंड चीज देखे तो अंदरूनी मंगल एकदम व्यवस्थित है, ना ज़्यादा अच्छा है ना ज़्यादा बुरा है, तो शरीर की एनर्जी मध्यम से थोड़ी सी अच्छी रहेगी। भारी मंगल बहुत ज़्यादा अच्छा है, ऐसे लोग बहुत हिम्मती स्वभाव के होते हैं, जब किसी से मिलते तो एनर्जी के साथ मिलते, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है और साहसी होते, तो ये बेस्ट पार्ट है। चंद्र पर्वत मैं ये नहीं कहूँगा कि ख़राब है, मध्यम टाइप का है और ये यात्रा रेखा है और ये रेखा है बहुत बार व्यक्ति को विदेश भी घुमा लेती है, तो कभी ना कभी जीवन में विदेश में घूमने का अवसर भी इनको प्राप्त होगा इस लाइन के बदौलत। और एक जीवन रेखा को देखें तो थोड़ी सी ऐसे चल रही है जैसे चंद्र की ओर छूती हो, मैं ये नहीं कहता कि छू रही है, पर कहीं ना कहीं आभास होता है। तो ऐसे लोगों का जीवन में विकास अपने जन्मस्थल से थोड़ा सा दूर भी अगर ये जाए तो ज़्यादा विकास होते हुए भी इनको देखा जाएगा। यहाँ पर एक फिश साइन बनी हुई है, जब इस तरह की साइन बनती है तो व्यक्ति में शारीरिक एनर्जी भरपूर होती है, बहुत एनर्जेटिक व्यक्ति होता है और ज़्यादा काम करता है और ज़्यादा पैसे कमाता है। और ऐसा देखा जाता है इनके संतानें विदेश में जाती है और वहाँ पर फिर सेटल हो जाती है और फिर इनका आना जाना होता है बुढ़ापे में, क्योंकि एक लाइन इनकी इस तरह से भी जा रही है। इसी जो त्रिशूल बन रहा था उसकी लाइन एक सूर्य पर्वत की ओर भी जा रही है, तो हो ना हो कोई ना कोई संतान हो सकता है इनका विदेश चला जाए और इनका आना जाना लगा रहे। सेकंड चीज देखे तो एक यहाँ से रेखा निकली और ये इस तरह से एक ग्रेटर ट्रायंगल बन रहा है, पर मनी ट्रायंगल बहुत बड़ा नहीं बन रहा, बहुत छोटा बन रहा है। तो जब भी राहु रेखा आएगी तब आर्थिक नुकसान ज़्यादा देगी।
तो ये कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट की मानसिकता वाले लोग होते हैं। कमाई ज़्यादा भी रही तो वो लेवल नहीं बचा पाते। हाँ, ये अपने प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट कर दे या इस तरह का कोई इन्वेस्टमेंट कर दे तो पैसा बचता है, पर हार्ड कैश फिर इनके पास ज़्यादा नहीं रहता है। तुरंत इन्वेस्टमेंट करने की मानसिकता रहती है। और सेकंड चीज़ देखें तो ग्रेटर ट्रायंगल बना है, बहुत बड़ा तो नहीं बना, फिर भी व्यवस्थित है, तो धीरे धीरे संपत्तियाँ एक्वायर करते रहेंगे और समृद्ध बनते रहेंगे। शुक्र पर्वत भी अच्छा है और साथ में गुरु पर्वत का भी साथ मिला हुआ है, तो पारिवारिक सांसारिक सुख व्यक्ति को अच्छा मिलेगा। और शुक्र जब अच्छा होता है तो व्यक्ति कहीं ना कहीं अच्छे कपड़े पहनता है, अच्छी तरह से रहता है, पैसे की भी भूख रहती है और पैसा कमाता भी है और पैसा खर्च भी करता है। तो ये सारे एडवांटेज इनको शुक्र पर्वत से मिल रहे, तो ये बेस्ट पार्ट है। और छोटे-छोटे जो स्क्वायर दिख रहे ये व्यक्ति को प्रॉपर्टी दिलवाते। अब चलते इनकी हृदय रेखा। हृदय रेखा देखें तो पूरी जुपिटर माउंट से स्टार्ट होकर ये सीधी चल रही है और यहाँ पर एक दो फ्लट लाइनें भी है, तो व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। जब व्यक्ति की जुपिटर से स्टार्ट हो गई हृदय रेखा तो भरोसे लायक इंसान होता है। किसी के सौ रुपये भी बाकी होंगे तो सामने से लेकर आएगा, इतने भरोसे लायक होते हैं। और थोड़ी सी कव लेती है तो भावुक भी होते हैं, भावनाओं में भी निर्णय लेते हैं। सेकंड चीज देखें तो इनकी हार्ट लाइन धीरे धीरे डार्क होती जाती है, तो थोड़ी सी झंझटें रहेगी, बहुत ज़्यादा तो नहीं, थोड़ी सी रहेगी, बाकी हार्ट लाइन काफ़ी उत्तम है। अब माइंड लाइन को भी देखें तो पूरी जुपिटर से स्टार्ट हो रही, स्टार्ट हो रही है और ये चलकर सीधी यहाँ तक जा रही। जब जुपिटर से आपकी माइंड लाइन स्टार्ट होती है तो महत्वाकांक्षी होते हो और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करते हो। और जब चंद्र की ओर छूती है तो इमेजिनेशन पावर बढ़ता है, पर एक माइनस पॉइंट होता है, बाहर वालों के लिए उत्तम होते हो, घर में किसी एक व्यक्ति को बहुत ज़्यादा तो बोल बोल नहीं करोगे, उतनी भी झुक नहीं रही है, पर थोड़ा सा बोल बोल करने की आदत एक व्यक्ति के लिए रहेगी। और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे थोड़ी धार्मिकता भी आपको जीवन में आती रहेगी। अब जीवन रेखा पर देखें तो जीवन रेखा पर जैसे इन्होंने बताया कि ब्रेड एंड बटर के भी, यानी गरीबी में भी समय इन्होंने देखा है, तो देखिए यहाँ पर ये लगभग सात आठ साल से लेकर ये छः पाँच छः साल का जो समय रहेगा ये काफ़ी संघर्षपूर्ण रहा होगा ये समय।
सात आठ साल के लेकर चार पाँच साल इनके लिए काफ़ी संघर्षपूर्ण रहे होंगे, क्योंकि यहाँ पर पूरा डिस्टर्बेंस है। जब इस तरह की कंडीशन होती है तो व्यक्ति के जीवन में काफ़ी संघर्ष होता है। जीवन रेखा लाइट हो, जीवन रेखा पर कोई डिस्टर्बेंस हो, तो संघर्षपूर्ण समय रहता है। तो ये इन्होंने इस समय आप भोगता होगा आपने इस तरह का प्रॉब्लम, और उसके बाद धीरे धीरे अच्छी होकर आगे बढ़ी। एक आपको 36 के आसपास राहु रेखा आ रही है, ये आपको कोई ना कोई बाधा लाएगी और इसी पीरियड में आपको यहाँ पर कट भी है, तो इस पीरियड में कोई ना कोई आपको नुकसान जा सकता है, कोई रुकावट आपको जीवन में आएगी। उसके बाद देखें तो 44 के आसपास है एक छोटी सी राहु रेखा, पर आपके जैसे छोटे मनी ट्रायंगल वाले को इस तरह की राहु रेखा ज़्यादा डिस्टर्ब करती है, ज़्यादा नुकसान देती है। फिर 44, फिर हल्की सी 46 के आसपास है, फिर हल्की सी 51 के आसपास है और 53 के आसपास है। इतनी राहु रेखाएं आपको जीवन में डिस्टर्ब करेगी। 36, 44, 46, 51 और 53। 36 वाली थोड़ी सी बड़ी है, बाकी की बहुत लाइट है, बहुत ज़्यादा इफेक्ट आने वाली नहीं। और आपने स्ट्रीट डॉगों को खाना खिलाना चालू किया तो हो सकता है इसका असर काफ़ी कम भी हो जाए। और जीवन रेखा काफ़ी उत्तम है, तो वो जीवन काफ़ी अच्छा रहेगा, हेल्थ और स्वास्थ्य काफ़ी अच्छा रहेगा। बाकी ऐसी कोई डेंजर पोजीशन नहीं। अब आपकी फेट लाइन के लिए आपका क्लोजअप हम यूज़ करते हैं। आपने 22 के आसपास से कमाना शुरू किया, यहाँ पर भी कट आया, कोई ना कोई खर्चा आपको लगा ही होगा इस पीरियड में भी, यानी कमाने की शुरुआत से ही कोई ना कोई खर्चा आपको लगा होगा। और एक लाइन यहाँ पर भी सपोर्ट में है तो ये भी कोई ना कोई इनकम आपके जनरेट हो रही होगी और ये लगभग थर्टी नाइन फोर्टी तक आपको जनरेट होती रहेगी ये इनकम। कोई ना कोई एक्स्ट्रा इनकम आपके जीवन में रहेगी। और बहुत बार कुछ इस, इस लाइन का कोई काम नहीं होता, केवल सपोर्ट के लिए होती है, एक मनी ट्रायंगल बनाने के लिए ये बनी होगी। और मनी ट्रायंगल देखें तो काफ़ी बड़ा है, उस फोटोग्राफ में छोटा लग रहा था, ये मध्यम टाइप का है, तो ये भी प्लस पॉइंट है। पहले हमने इस लाइन पर कंसंट्रेशन करके ये लगा कि छोटा है, पर ये लाइन यहाँ से भी एक बुध पर्वत की ओर टच कर रही है, तो ये मनी ट्रायंगल मध्यम टाइप का है, तो ये प्लस पॉइंट है, तो ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं राहु रेखा से भी। एक कट यहाँ पर आ रहा है, ये आपको परेशानी में डालेगा।
फिर उसके बाद कोई ऐसा मेजर कट नहीं है। ये लगभग फोर्टी, ये तो इन्वेस्टमेंट हो सकता है कोई, क्योंकि कट करके आगे नहीं जा रही है तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और ये भी इन्वेस्टमेंट है, ये लगभग फोर्टी फाइव के आसपास, फोर्टी फोर, फोर्टी फाइव के आसपास बड़ा सा इन्वेस्टमेंट आपके जीवन में होगा। अब आपने पूछा कि सेकंड इनकम, ये यहाँ से आपकी कोई ना कोई सेकंड इनकम की लाइन चालू होगी और ये पीरियड होगा लगभग फोर्टी के आसपास का आपके जीवन में। और ये धीरे धीरे बढ़ते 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 अच्छा खासा इनकम आपको बुढ़ापे में देती रहेगी। और ये लाइन आपको जो अभी वर्तमान में है, ये लगभग फिफ्टी सिक्स या फिफ्टी सेवन के आसपास स्टॉप हो रही है या फिफ्टी एट के आसपास स्टॉप हो रही है। और उसके पहले भी ये इनकम करती रहेगी और ये इन्वेस्टमेंट की लाइन है, ये आपका इन्वेस्टमेंट होता रहेगा आपके जीवन में। एक फिफ्टी थ्री में होगा और एक फोर्टी नाइन में होगा और ये सेवेंटी के आसपास, सिक्सटी सिक्स के आसपास कोई ना कोई खर्च भी आएगा आपको, ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं। और ये अच्छा सा त्रिशूल आपके हाथ में बना हुआ ही है। तो ये बेस्ट पाम है। आपको सारी जीवन में आपने जो सोचा है वो सारा चीज़ आपके साथ आपको योगदान यश मिलने वाला है। तो काफ़ी बेस्ट पाम है। आशा रखता हूँ आपके सभी प्रश्नों के जवाब आपको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।